12 अक्टूबर को पारशत प्रकाश धामी की दिन दहाड़े हुई हत्या का पुलिस ने खुलासा कर लिया है मामले में पुलिस ने उत्तर प्रदेश के एक शूटर को गरफतार कर लिया है पुलिस के मताबिक पारशत प्रकाश धामी की हत्या की साजिश भदैपुरा में रहने वाले पूरो सभासत राजेश गंगवार वा उसके भाई अन्नू गंगवार की ओर से रजी गई थी साथी पुलिस ने हत्या में इस्तवाल किये गए तमंचा, तीन जिन्दा कार्तूस और एक मोबाईल फोन बरामत किया है जबकि हत्या के शड़ेंद्रकारी पूरो सभासत राजेश गंगवार और उसके छोटे भाई हिष्टे शीटर अन्नू गंगवार समेच छे हत्या रोपित अभी भी फरार है ऐसे में पुलिस टीम फरार आरोपियों की तलाश में यूपी में दबिश दे रही है जबकि घरफतार शूटर को पुलिस ने कोर्ट में पेश कर जेल फेज दिया है दरसल भदैपुरा निवासी पूरो सभासत राजेश गंगवार और उसका छोटा भाई अन्नू गंगवार पारशत प्रकाश धामी से रंजिश रखते हैं 2017 में राजेश पर जानलेवा हमला करने वालों की पारशत धामी पैरवी कर रहा था इसके लावा चुनाओ के दोरान भी प्रकाश धामी और राजेश गंगवार के बीच विवाद हुआ था वहीं SSP ने बताया कि फरार पूरो सभासत राजेश गंगवार उसके भाई अन्नू गंगवार और साथी दिनेश शर्मा के लावा हत्या की वारदात को अंजाम देने वाले फरार तीन शूपरों के भी तलाश की जा रही है जल्दी उन्हें भी गरफतार कर लिया जाएगा पूरी घर्टनाकरम में जो भी हाँ पर अन्नू गंगवार उसका बड़ा भाई जो राजेश गंगवार देनेश शर्मा जो सदाज का रहने वाला है तीन इसमें इंवाल्ड है इस सरंतेकारी है इसके साथ सांथ इसमें अंतराजी गैंके अन्य तीन अपरादी हैं इसमें उनको भी हमने बहुत महत्पूर जानकारी हमने पराप कर लिए हैं और साथ इस घर्टना में पर्यूद जतने भी अन्य संसादों के स्तमाल किया गया उनकी रिकवरी हम जो भी करेंगे और तीनों अब्युक्त जो अभी तीनों अब्युक्त मनलें तीन और छे शे शे जो ब अब्युक्त